स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारे YouTube channel पे। तो दोस्तों आज मैं आपके लिए एक छोटा सा वीडियो लेके आया हूँ, जिसमें हम Rpsc 1st grade 2022 भर्ती के सब्जेक्ट इंग्लिश की अनुमानित कट ऑफ के बारे में हम चर्चा करेंगे। तो दोस्तों आपसे एक ही रिक्वेस्ट की जाती है, आप वीडियो को पूरा ज़रूर देखना, एकदम पूरे विश्लेषण के साथ बताया गया है, जिसे आप ध्यान से ज़रूर सुने। तो वहीं देखिए 6000 पदों पर ये Rpsc 1st grade की भर्ती आयोजित की गई थी आरपीएससी के द्वारा। और वहीं इंग्लिश के पदों के बारे में देखें तो इंग्लिश के कितने पद थे, 272 पद थे। 272 पदों पे इकतालीस हज़ार नौ सौ बासठ फॉर्म अप्लाई किए गए। तो एक बार के लिए देखा जाए तो सब बच्चे एग्ज़ाम देने के लिए गए नहीं हैं, सत्तावन परसेंट छात्र ही एग्ज़ाम दे पाए Rpsc 1st grade का। और कारण आप सबको पता है, सेकंड ग्रेड की काफ़ी लोग तैयारी कर रहे हैं और काफ़ी लोग रीट की तैयारी कर रहे हैं। तो Rpsc 1st grade के कुल 6 लाख के करीब फार्म भरे गए थे, उसमें माना जाए तो सत्तावन परसेंट तो हम मान के चलते हैं कि इसमें 35 से छत्तीस हज़ार के करीब छात्र एग्ज़ाम देने गए होंगे। वहीं अगर 2018 की लास्ट भर्ती देखें तो इंग्लिश की कितनी सीट थी, 304 सीट थी। और वहीं जनरल की कट ऑफ के बारे में चर्चा करें तो 330 नंबर रहे थे कट ऑफ के। सीट कितनी थी, 304। तो जायज़ है इस बार मेरिट आई जाने की पूरी संभावना रहेगी। इतना ज़्यादा पेपर का लेवल भी हाई नहीं था। तो एक बार हम पूरा विश्लेषण करते हैं। अब अगर हम पेपर का लेवल देखें तो पेपर फर्स्ट था जीके का, जिसमें 75 क्वेश्चन थे। और वहीं ग्रुप ए का पेपर था, जिसका लेवल देखा जाए तो ना ज़्यादा हाई कह सकते हैं ना ज़्यादा लो कह सकते हैं। जो बच्चे तैयारी करके गए थे उनके लिए फ़ायदेमंद भी रहा होगा। हम मान के चल रहे हैं काफ़ी बच्चों ने 55 से 60 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए होंगे और अनुमानित है कि उन बच्चों के 7 से 8 क्वेश्चन गलत हुए होंगे और 2 से 3 क्वेश्चन अगर उनके सही है या गलत है वो आरपीएससी के द्वारा जारी आंसर की पे ही पता चलेगा वो उन क्वेश्चनों के क्या आंसर मानती है। तो हम मान के चल रहे हैं अनुमानित बच्चों के पेपर फर्स्ट के अंदर 47 से 52 के करीब क्वेश्चन सही हो रहे हैं। वहीं अगर हम पेपर 2 की बात करें सब्जेक्ट की, तो इंग्लिश का पेपर था जिसमें 150 क्वेश्चन थे साइकोलॉजी और इंग्लिश सब्जेक्ट के। एवरेज मान के चल रहे हैं बच्चों ने 130 से 135, 140 के करीब मान के चले तो वो भी कहना उचित होगा कि 130 से 140 के करीब बच्चों ने क्वेश्चन किए हैं। और उनके क्वेश्चन गलत होने की कितनी संभावना रहती है, 10 से 15 क्वेश्चन अनुमानित उनके गलत होने की पूरी संभावना रहेगी। 3 से 4 क्वेश्चनों का संशय आरपीएससी के द्वारा जारी आंसर की इसमें ही पता चलेगा। तो हम मान के चल रहे हैं कि काफ़ी बच्चे 130 से 140 के अराउंड क्वेश्चन किए हैं पेपर सेकंड के अंदर, और वहीं पेपर फर्स्ट के अंदर 55 से 60 क्वेश्चन किए हैं। और अगर हम लास्ट ईयर की कट ऑफ देखते हैं तो जनरल की कितनी रही थी? तीन सौ तीस पॉइंट निन्यानवे और वहीं ई डब्ल्यू एस की कितनी रही थी? तीन सौ तेरह पॉइंट सिक्सटी नाइन। वहीं एस सी की बात करते हैं तो दो सौ छिहत्तर और एस टी की दो सौ उनचास और ओ बी सी की रहेगी तीन सौ बाईस। तो आप सबको पता है ओबीसी और जनरल में इतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं रहा था पिछली बार भी, और इस बार भी इतना ज़्यादा डिफरेंस रहने की कोई संभावना नहीं रहेगी। और एमबीसी की रही थी दो सौ अठहत्तर पॉइंट चौबीस। अब अगर हम पूरा विश्लेषण करके चलते हैं कि इस बार की कट ऑफ क्या रह सकती है तो एक बार हम देख लेते हैं। तो 2022 की अनुमानित क्या रह सकती है जनरल की? तो जनरल की अनुमानित बताया जा रहा है कि 332 से 338 के करीब रहने की पूरी संभावना रहेगी अगर हम पेपर का लेवल, पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड का लेवल देखते हैं तो। और वहीं ओबीसी की बात करें तो 325 से 3, जिस भी छात्र के 330 से ऊपर भी नंबर बन रहे हैं वो सेफ स्कोर के अंदर आ रहा है। वहीं लास्ट भर्ती 2018 में जनरल की कितनी रही थी? 330 के करीब, और इस साल 332 से 338 के करीब भी मान के चल रहे हैं। और ओबीसी की 325 से 330 और ईडब्ल्यूएस की बात करें तो 315 से 322 और एससी की बात करें अंदर दो सौ पिचासी से दो सौ पचानवे बन रहे हैं जिस भी छात्र के, वो सेफ जोन के अंदर आ रहा है। और एसटी की 250 से 260 और वहीं एमबीसी की बात करें तो दो सौ पिचासी से दो सौ बानवे। अगर हम दोनों कट ऑफ को कंपैरिजन करें 2018 और 2022 की, तो इन कट ऑफ के अंदर ज़्यादा डिफरेंस हमें देखने को नहीं मिलेगा। और इस बार हमने जनरल की मानी है 332 से 338 जिस भी छात्र के बन रहे हैं वो सेफ जोन के अंदर है, और ओबीसी के अंदर 325 से 330। तो अराउंड हम मान के चल रहे हैं 334 के करीब जनरल की और 328 के करीब ओबीसी की। तो यह कट ऑफ हम मान के चल रहे हैं। तो दोस्तों पूरे विश्लेषण के साथ आपको बताया गया है और आप ये स्क्रीनशॉट लेके ज़रूर रखें, क्या पता हमारा विश्लेषण एकदम सही निकले। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों।